हलो दोस्तों तो आज मैं आपको सिंगल पॉइंट कटिंग टूर की जुमेक्टरी के बारे में समझाना चाहता हूं तो यहां पे देखें मेरे पास क्या है कि एक मॉडलिंग की हल्प से सौफ्टर की हल्प से मैं आपको यह त्यार करके दिखाऊंगा तो यहां पे मेरे पास समझना बढ़ा इजी लगेगा आपको तो यहां पे यह वाला जो एज है आप नाम याद कर लें ये वाला एज जो है इसको हम कहते हैं end cutting edge end cutting edge और ये जब वाला जो है इसको हम कहते हैं क्या हमारे पास side cutting edge side cutting edge ये वाला edge जो होता है वो main होता है हमारे पास ये main होता है और ये सामने वाला end cutting edge होता है यह main cutting जो करने होती है, इस edge नहीं करने होती है, तो मैं जब देखो, अब मैं क्या करना चाहता हूँ, कि इसका edge त्यार करना है, single point cutting tool, तो single point cutting tool का मदलब क्या है, इस point को, इस single point को हम use करना चाहते हैं, यह edges दो हैं, लेकिन हमारे पास edge यह वाला use होगा, तो इसको sharp बनाने के लिए, इसको तीखा करने के लिए क्या करेंगे हम, इस edge को और इस edge को turn करेंगे, तो देखें, मैं क्या करता हूँ, यहां से edge को turn करता हूँ, तो यह देखें, edge को turn कर दिया, और इससे क्या होगा अब, अब इससे यह हो गया कि हमारे पास यह end cutting edge angle बन गया end cutting edge angle बन गया, यह angle थोड़ा सा turn कर दिया, अभी हम इस edge पर काम करेंगे, तो अब यह देखिए, यह वाला जो edge है, इसको भी मैं turn करता हूँ, तो यह इस तरह से आप turn कर सकते हैं, तो अभी यह वाला और यह दो edges जो मैंने turn कर दिये हैं, तो आगे देखिए, अब मैं क्या करत से आपको दोनों angle दिखेंगे, यह हमने turn किया था, यह वाला और यह वाला, ठीक है, तो मेरे पास दुबारा देख लो एक बार यहाँ पे, तो यह turn किया है, थोड़ा सा टेड़ा किया है इसको, तो यह जो किया है, इसके कारण हमारे पास दो edges त्यार हो गया है, दो angle त्या क्लीरेंस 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 क्लीरें करेंगे तो एंड रिलीफ एंगल इसको पीछे करेंगे तो हमारे पास साइड रिलीफ एंगल तो देखें इसको मैं पीछे करता हूँ अभी तो यह देखें पीछे हो गया यह हो गया तो इसके कारण क्या होगा हमारे पास यह यह एंगल कौन सा बन गया हमारे पास एंड रिलीफ और यह वाला साइड करती है मैंने तो हमारे पास साइड रिलीफ एंगल तो यह दोनों एंगल त्यार हो गया है अभी एक देखिए कि हमारा जो चिप फ्लो करना है उसके लिए भी हमें कोई रस्ता बनाना पड़ेगा तो इस टूल पर हम क्या करेंगे एक एंग यह रिलीफ एंगल दिख रहा है साइड र्लीफ दिख रहा है यह द coral कि अबइससाइड बेंद देखें कि अब देखिें हमारे पास कि हम क्या करेंगे कि इसको थोड़ा सा यह जो हमारे पास share इसको नीचे कर देते हैं इससे क्या होगा चिप फ्लो इजी हो सकता है चिप फ्लो इजी हो सकता है यहां से और इसको भी मैं डाउन कर दूंगा तो इससे डाउन होने से तो सामने से मेरे पास दिख रहा है कि यह हमारे पास साइड में दिखिए यह साइड में हमारे पास एंगल डाउन जा रहा है तो इसको कहते हैं साइड रेक एंगल साइड रेक एंगल यह डाउन चला गए साइड रेक एंगल ठीक है और यह देखिए अब यहां पर देख सकते यह वाला, यहां से आपको easy दिखे, और यह side जो हमारे पास देखे, side view से हमें दिखेगा, तो वो यह दिख रहा है कि back rake angle किस तरह से है, और end clearance angle किस तरह से है, ठीक है, next चलोएं, आगे, तो आगे वाले में हमारे पास view में किया, यह दिखे, हमारे पास end cutting edge angle दिख रहा है, औ तो इस तरह से आप देख सकते हो, अभी देखते हैं कि जो rake हमारे पास surface है, rake angle उसका क्या effect है, अब जो हमने down किया न यह, तो किस तरह से करेंगे, कि हम इस, यह जो हमारे पास edge है, इसको थोड़ा ऊपर कर देंगे, देखे, पहले down, यह देखे, यहां पे, अगर मैं कि यह जो edge है, इसकी thickness बड़ी हो जाती है, जैसे जैसे negative rake angle हो जाता है, तो यह हमारे पास क्या हो जाता है, thickness बड़ी हो जाती है, तो यह edge थोड़ा सा sharp नहीं है, बहुत जाद तीखा नहीं है, इसकी मोटाई बढ़गी, two life भी बढ़ती है इससे, तो यह देखो, इस तरह स आप rake angle को भी समय सकते हो, positive or negative rake angle को समय सकते हो, तो यह हमारे पास positive or negative rake angle आपको समयना easy हो जाएगा इससे, तो यह सारे view आपको एक बार दिखा देता हूँ, और यह सारा हमारे पास किस तरह से negative or positive rake angle है, यह easy होता है समयना, नहीं तो काफी मुश्किल हलती है, तो planes देख उनटेंश सकते कि कौन सा प्लैन हा हमारे यह तीन प्लेन हमले यह तीन प्लेन है तो तीनों प्लेन का मैं अलग लग दिखांगा आपको यहांक से टॉप उपको में यहां से दिखेंज आधाय bên था ईस अम प्लेंज इंग को भी पीव से नथे भीा और टूल के एक्सिस है उसके हम क्या करेंगे प्रपेंडिकुलर प्रपेंडिकुलर एक्सिस बनाएंगे और एक पैरलर बनाएंगे तो यह देखिए हमारे पास यह प्रपेंडिकुलर इस तरह से तो यह है हमारे पास एक और प्लेन त्यार होड़ा है तो यह हमारे पास प्लेन है यहाँ पे आप देख सकते हैं और दूसरा जो plane है देखिए हमारे पास यह इस तरह से आएगा तो सारे आप angles एक बार देख लिए और यह देखे plane इस तरह से तो planes अलग-लग सारे आपको सारे angles यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं और यह देखिए तीसरा प्लेइन यहां पर यह तीसरा प्लेइन है तो तीन प्लेइन अलग लग एक्सेज में जो हैं वह मैं दिखाने की कोशी कर रहा हूं आपको यह चीज समझ आ दी होगी मैंने यह सौफ्ट्वेर है तो यह सौफ्ट्वेर का जो डाउनलोड आप कर सकते हो मैं आपको लिंक देदूँगा काफी अच्छा सौफ्ट्वेर है इससे आप देख सकते हो और समझ सकते हो मेरी वीडियो अगर पसांद आईए तो आप लाइक और शेयर जुरू करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को थैंक यू थैंक यू सो माज